हेलो एवरीवन, आज हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहेगा गोस्वामी Tulsidas. हम MORAL THINKERS डिस्कस कर रहे हैं। ETHICS PAPER 4 का पार्ट है ये। MPPSC MAINS 2019 और MPPSC MAINS 2020 में इसका जिक्र है, टॉपिक लिखा हुआ है Tulsidas. हम उनको स्टडी करेंगे। हम बेसिकली स्टडी करेंगे Tulsidas का जो एपिक लिखा गया है रामचरितमानस, उसमें जो एथिकल पॉइंट्स हैं, सिर्फ और सिर्फ एथिकल पॉइंट्स जो हमारे काम के हैं ETHICS के पेपर में, वो उसका लिस्ट, वो सारे पॉइंट्स मैं आपको लिखवाऊंगा और वो पॉइंट्स आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं आपके केस स्टडीज़ में। और डायरेक्टली अगर Tulsidas का टॉपिक आ जाता है या Tulsidas के गाइडेंस का टॉपिक आ जाता है तो आप वो पॉइंट्स लिख सकते हैं। आगे के वीडियो में आपको मिलेंगे सारे पॉइंट्स लिखे हुए। मैं चाहता हूं कि आप वो पॉइंट्स साथ-साथ लिखते चलें, नोट्स बनाते चलें। इस, इससे आपका वीडियो भी कंप्लीट हो जाएगा पूरा और आपके नोट्स भी, आपको कंटेंट और मैटर दोनों मिल जाएगा Tulsidas के ऊपर। ये आप अपनी ETHICS की कॉपी में लिखेंगे MORAL THINKERS हेडलाइन के अंदर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मैं हूं Anarghya Jain from NIDHISHRI ACADEMY। Let's start the course.
तो चलिए अब हम पढ़ते हैं Tulsidas को। Tulsidas 1497-1623 was a Hindu poet, saint, reformer and philosopher well known for his devotion to Lord Ram. He was the composer of Ramcharitmanas and is considered as reincarnation of Valmiki. Okay, तो इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको भी लेके थोड़ा विवाद है। 1497 से लेके 1623 तक कोई इंसान मतलब 126 साल जिंदा रहेगा, which is kind of uncertain, but, uh, काफ़ी लोग ऐसा मानते हैं, तो लिखा है इसमें। कुछ लोग 1523 भी मानते हैं, पर 1497 काफ़ी हद तक जितना मैंने पढ़ा है उसके हिसाब से सही है। इन्होंने रामचरितमानस लिखी और ये बुक लिखी गई थी अवधी में, वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, वर्नाकुलर लैंग्वेज थी Awadhi. Most of the North Indians Awadhi जानते थे उस टाइम पे। Tulsidas आप ये समझ सकते हैं कंटेम्प्रेरी थे उस टाइम पे अकबर के और इंग्लैंड में विलियम शेक्सपियर के, तीनों कंटेम्प्रेरी रहे हैं लगभग एक साथ, काम भी उनका उसी टाइम का है। Okay, ETHICS is suppose to be science of right और wrong and often the division of right versus wrong is thin, wafer thin. Okay, more especially so in present times when we are more self-centric. कि आज के टाइम पे ETHICS काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है क्योंकि हम जिस टाइम में रह रहे हैं वो काफ़ी हम सेल्फ सेंट्रिक हैं। ओके, तो इसका एक अच्छा एग्जांपल मैं आपको दे सकता हूँ कि जैसे मान लीजिए एक फूड इंस्पेक्टर है, ओके, उसका काम है कि मार्केट में सही फूड पहुँचे, सही क्वालिटी का फूड पहुँचे, और आप मान लीजिए उस रोल पे हैं, ओके, और सपोज़ आपको पता है कि मार्केट में कुछ गलत फूड जा रहा है, even though you are the food inspector, तो आप कुछ करप्शन में इन्वॉल्व हैं, आप अपनी ड्यूटी सही से नहीं कर रहे हैं, और वही फूड कल जाके आपके रिलेटिव्स, आपके बच्चे, आपके फैमिली के मेंबर्स भी वो कंज्यूम कर सकते हैं। तो आपका जो ड्यूटी है वो आपने अपनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी सही से नहीं निभाई, इसलिए मार्केट में ऐसे रॉन्ग फूड या एडल्ट्रेटेड फूड आ गया है। तो ये एक एग्जाम्पल है, ओके, कि आप अपने सेल्फ सेंट्रिक को अगर आप छोड़ दें तो आप कितना कुछ अचीव कर सकते हैं।
Tulsidas also mentions about Ram Rajya, the ideal state और the ideal society. A society is said to be ideal when all social systems work in tandem. Tandem मतलब एक साथ, and perform their acts in ideal way. That is all actor perform their act in right way. तो अगर सबके एक साथ सही काम कर रहे हैं तो एक राम राज्य आइडल स्टेट का डेफिनेशन बन सकता है। अगर इंडिया के केस में आप देखेंगे, इंडिया एक डेमोक्रेसी है। Three pillars of democracy India में क्या क्या है? Legislative, judiciary, legislature, judiciary and executive. Fourth pillar हमें कहा जाता है प्रेस को या फ्रीडम, ये आपका, अ, जर्नलिज्म को आप कह सकते हो। ओके, तो अगर ये चारों के चारों पिलर्स एट टेंडम अपने सही तरीके से काम करें, जुडिशरी अपने सही लॉज लेकर आ रही है, एग्जीक्यूटिव उन लॉज को सही से इम्प्लीमेंट कर रहा है, और, अ, जो लेजिस्लेचर है वो सही लॉज बना रही है, ओके, और जो प्रेस है वो इन लॉज का प्रॉपर स्क्रूटनी कर रही है और रियलिस्टिक एग्जांपल गवर्नमेंट को या रियलिस्टिक केस सिनेरियो बता रही है गवर्नमेंट को कि आपके लॉज की वजह से ऐसा ऐसा हो रहा है। तो ये चारों पिलर अगर आप सही से काम कर रहे हैं तो हम एक आइडियल स्टेट की तरफ डेफिनेटली बढ़ रहे हैं। पर रियलिस्टिक रियलिटी इंडिया में कुछ अलग है, वो आप जानते हैं। But ethical dilemmas do arise as the right way is often not clear. तो जो सही तरीका है, सही वे है, वो ऑफन क्लियर नहीं होता है, इसलिए एथिकल डिलेमास जनरली अराइज होते हैं। Okay, Ramcharitmanas often helps us in clearing up the vision and providing insight into what is right and wrong for a particular role. तो रामचरितमानस इस तरह से हमारी हेल्प करती है कि वो हमें एक एग्जाम्पल्स के थ्रू बताती है कि कैसे एडवर्सिटी के केस में भी सही चीज़ को हासिल कर लिया गया, provides insight into what is right and wrong for a particular role. आगे देखते हैं, the difficulty arises when same person performs many role and these roles come into conflict with each other. Ramcharitmanas helps in this. It describes Lord Ram as a son, a husband, a king, a brother and a father. तो आप ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल देखेंगे कि कई बार जैसे आपने सरफरोश अगर मूवी देखी होगी तो उसमें आमिर खान डॉक्टर, वो जो उनके इंस्पेक्टर सलीम होते हैं, उन पे गुस्सा कर देता है। ओके, और ऐसे में क्या होता है कि अगर आपका कोई क्लोज रिलेटिव भी हो, अगर आप हाई प्रेशर जॉब में हो और ऐसा जॉब है जिस पे काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आप झेल रहे हो, तो आप अपने आसपास के लोगों पे जो आपके काफ़ी क्लोज होते हैं उन पर काफ़ी नाराज़गी दिखा देते हो। तो ये जो ऑप्शंस हैं आपके पास क्या रहते हैं? तो अगर आप एक रोल प्ले कर रहे हो तो मान लीजिए आप वो वही रोल प्ले कर रहे हो, एक आईपीएस ऑफिसर हो और घर आते हो और अपने वाइफ पे या बच्चों पे गुस्सा करने लगते हो। क्यों? क्योंकि आपके ऑफिस में थोड़ा हाई प्रेशर एनवायरनमेंट है। तो ये जो डिफ्रेंशिएट है ये आपको करना सीखना पड़ेगा। ओके, तो एक अच्छा एग्जांपल है कि, अ, डिफरेंट रोल आप प्ले करते हो तो उसके लिए आपको, और वो रोल कॉन्फ्लिक्ट में आ सकते हैं एक दूसरे के साथ, तो आपको सहजता से काम लेना है। Okay, all these conflicts were not easy to resolve, but Lord Ram was able to do it in the best possible way. Okay, इसलिए हम राम जी ने जो भी सेइंग्स कही है, जो भी उनने आइडियलिज्म बनाया है, उसे हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उन्होंने सारे रोल बहुत अच्छे से निभा लिए थे। Okay, Ram always choose the ideal path and so does Sita, Lakshman, Bharat and Shatrughan, all the characters of Ramcharitmanas. Okay, Tulsidas says that Man is responsible for his sorrows and joys of life. मैंने पहले भी कहा है आपको कि लिखा गया है पहले as you sow so you reap, तो जैसा आप बोते हो वैसा आप पाते हो। तो ये आपको पता चल सकता है वहाँ से कि आपके, आप ही इंसान रिस्पॉन्सिबल होते हो अपने सॉरोज़ के लिए और जॉयज़ के लिए लाइफ में। Gandhi ji in his Hind Swaraj describes force of love concept. It is taken from Tulsidas. He says that Tulsidas, he said that love is the root of religion. Okay, तो आपने देखा था कि Tulsidas जो हैं वो अपने रामचंद्र जी के प्यार को लेके काफ़ी ज़्यादा, अ, उनका वो बनाया जाता है कि हाँ ये रामचंद्र जी के पीछे दीवाने थे, ओके, एक तरह से। तो उसका एक अच्छा एग्जाम्पल ये भी है कि वो जब, अ, उनकी शादी हो गई थी तो वो अपनी, अ, उनकी वाइफ उनके मायके चली गई थी अपने, और, अ, Tulsidas आंधी तूफान से लड़ते हुए समुद्र को या नदी को पार करते हुए वो उनसे मिलने गए थे। तो उनकी वाइफ ने कहा था कि जितनी भक्ति तुम मेरे प्रति दिखाते हो उतनी अगर राम के प्रति दिखाओ तो बहुत अच्छा होगा। तो उस दिन से उनकी लाइफ थोड़ी बदल जाती है। उनका फोर्स ऑफ जो लव रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा वो राम के पीछे दीवाने होते हैं। वो बारह महीने बाद पैदा होते हैं और जब वो पैदा होते हैं तो पहला वर्ड वो कहते हैं वो राम कहते हैं। तो ये कुछ ऐसी स्टोरीज़ हैं जो Tulsidas से एसोसिएटेड हैं। तो उनका जो लव फॉर राम था वो ही आप हम एब्जॉर्ब कर सकते हैं और कह सकते हैं कि हम लव फॉर कंट्री या लव फॉर स्टेट या लव फॉर आवर पीपल हम इसमें ट्रांसलेट कर सकते हैं और हम भी सेम चीज़, अ, दिखा सकते हैं, शिद्दत दिखा सकते हैं अपने सोसाइटी के प्रति। तो अब हम बात करेंगे लेसन्स फ्रॉम रामचरितमानस। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा और एथिक्स में आपको पेपर में यही टॉपिक्स लिखने हैं सारे। ओके, सो पहला टॉ-, इसमें जो पॉइंट रहेगा, be careful who you surround with. Okay, तो आपको ध्यान रखना है कि आपके आसपास कौन होता है, कौन सराउंड करता है आपको। अ, जैसे कि कैकेयी का इसमें वो दिया जाता है कि कैकेयी ने दो वरदान मांगे थे दशरथ से, और दो वरदान क्या थे कि भरत को राजगद्दी सौंप दी जाए और रामचंद्र जी को वनवास भेज दिया जाए। पर कैकेयी ने ये बात किसके कहने पे की थी? वो थी मंथना। मंथना उनकी स्लेव थी, उनके साथ वो काम करती थी, और मंथना ने एडवाइस करा कि अगर राम किंग बन जाते हैं तो भरत और उसकी जनरेशन है उसको इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाएगा, जैसे उसको खुद को इंपॉर्टेंस नहीं दिया जा रहा है। और इसकी बातों में आके, अ, कैकेयी ने ये दो वरदान जो थे उसके पास वो मांग लिए। ओके, अगर मंथना, अ, कैकेयी अपने आप को सराउंड करती है ऐसे लोगों के साथ जो काफ़ी अच्छे होते हैं और उनकी सोच खरा-, ख़राब नहीं होती, तो शायद ये एपिसोड कभी होता ही नहीं। Okay, then deductions. Second point, deductions, that is when you have power and authority, many people will try to exploit you for their own profit. So you have to be bold and stick to your own principles. जैसे कि जब कैकेयी दशरथ के पास जाती हैं तो दशरथ के पास पावर है, अथॉरिटी है, और कैकेयी उनको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रही होती है। पर अगर वो बोल्ड रहते, अपने स्टिक्स, स्टिक टू प्रिंसिपल होते, मतलब अपने, अपने सिद्धांतों के प्रति अडिग रहते, तो ये एपिसोड नहीं होता, ये काम नहीं हो सकता था। ओके, सेकंड जो दिक्कत हुआ है वो ये हुआ कि क्योंकि रामचंद्र जी अगले दिन राजा बनने वाले थे, Dasharath was very happy and he promised the two boons to Kaikeyi, and that led to downfall of his own empire in, in one sense. Okay, so आपने प्रॉमिस कर दिया जब आप खुश थे, ये गलती की उन्होंने, दशरथ ने। Then stand up to your own words no matter what happens. Dasharath का एक पॉजिटिव एग्जाम्पल हम यहाँ से ले सकते हैं कि दशरथ चाहते तो अपने बातों से मुकर सकते थे, अपने बून से मुकर सकते थे, और जो दो प्रोमिसेस उनको कैकेयी ने जो दो बून मांगे थे उससे मुकर सकते थे, but he stood by his word. Okay, so this is one of the good qualities of, of an administrator कि ही नेवर लाई, कभी झूठ नहीं बोलेंगे और अपने जो भी प्रॉमिस कर दिया वो उस प्रॉमिस पर अडिग रहेंगे। Okay, now your people are more important than your relationships. Being an administrator is a responsibility to serve people. One cannot be selfish. तो जब भरत को ये पता चलता है कि रामचंद्र जी वनवास के लिए जा चुके हैं और अब वो उसके मालिक हैं, तो उनको अच्छा नहीं लगता और वो रामचंद्र जी के पीछे पीछे वो वनों में पहुंच जाते हैं। तो रामचंद्र जी उन्हें ये बोलते हैं कि आप राजा हो इस वक्त, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपको अपने एडमिनिस्ट्रेशन को, अपने पीपल को काफ़ी अच्छे से सर्व करना है और आपको पर्सनल रिलेशनशिप को इतना इंपॉर्टेंस नहीं देना है। तो पर्सनल रिलेशनशिप किस चीज़ का था? भरत का राम के प्रति, और रियलिस्टिक उनका एडमिनिस्ट्रेशन का क्या काम था कि अपने पीपल को सर्व करना है, उन्हें अयोध्या को सर्व करना है। तो ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं आपके लाइफ में, आपको डेफिनेटली आएंगी जब आप ऑफिसर बनेंगे। तो आपको पर्सनल वर्सेस पीपल के बीच में फ़र्क महसूस करना ज़रूरी है और आपको हमेशा पीपल को ही चुनना है, आपके पर्सनल रिलेशन मैटर नहीं करते। Okay, now it is important to know the ability of your team. While assigning responsibilities, you should know who can fulfill it. Okay, जैसे कि सुग्रीव को ये बात पता थी कि सीता जी को शायद साउथ डायरेक्शन में लिया गया है। सुग्रीव के पास जो वानर सेना थी, उन्होंने वानर सेना के लिए चारों डायरेक्शन में वानर सेना भेजी, पर सबसे एबल जो लोग थे, अंगद, हनुमान, उनको साउथ में भेजा। ओके, क्यों भेजा? क्योंकि उनको पता था कि ये सीता जी को ढूंढ के ला सकते हैं, तो उनको अपने टीम का एनालिसिस काफ़ी अच्छा था उन्हें। ओके, तो ये इंपॉर्टेंस आपको पता रहना चाहिए, एबिलिटी ऑफ योर टीम। जैसे कि मान लीजिए आप डीएसपी हैं और आपको कोई केस सॉल्व करना है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपकी टीम में कौन अच्छा हेड कांस्टेबल है, कौन कांस्टेबल है, कौन अच्छा एसआई है, एएसआई है या इंस्पेक्टर है। आपको अगर ये आइडिया रहेगा तो एक अच्छी टीम आप बना पाओगे और किसी भी केस को सॉल्व कर पाओगे। ये एक अच्छा एग्जाम्पल है। इसके अलावा always take the side of what is right, हमेशा उस चीज़ को फॉलो करिए जो सही है। ओके, फॉलो धर्मा ऑलवेज। इसका एग्जाम्पल दे सकते हैं विभीषण। विभीषण ने बोला था राम को कि आप सीता जी को लौटा दीजिए। राम की जो वाइफ थी मंदोदरी, उनने भी कहा था कि सीता जी को लौटा दीजिए, पर वो नहीं माने। तो विभीषण ने अल्टीमेटली वो किया, उन्होंने धर्म का पालन किया और रावण के उसको छोड़कर आ गए वो। Okay, नेक्स्ट पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छा भी है। Perform your duties no matter what the situation is. Okay, तो जब राम लंका पे पहुँच जाते हैं, अगले दिन वॉर होने वाला होता है, जंग होने वाली होती है, तो जंग के पहले एक यज्ञ करते हैं। तो क्योंकि राम एक, एक क्षत्रिय थे, वो यज्ञ को इनिशिएट नहीं कर सकते थे, और यज्ञ को इनिशिएट सिर्फ एक पंडित कर सकता था, एक ब्राह्मण कर सकता था। अब लंका में तो ब्राह्मण कोई था नहीं सिवाय राम, रावण के। तो राम रावण से रिक्वेस्ट करते हैं कि आप यज्ञ करवाइए हमारा, और, अ, ये यज्ञ आपके हार के लिए है। तब भी रावण वहाँ से आते हैं और वो यज्ञ इनिशिएट करवाते हैं, क्योंकि वो ब्राह्मण थे, अपनी ड्यूटी फुलफिल कर रहे थे, और वो जानते हैं कि यज्ञ उनके हार के लिए ही हो रहा है। पर तब भी पूरा यज्ञ खत्म होता है, जब राम जी रावण के पैर छूते हैं तो रावण वहाँ से कहते हैं कि विजयी भवा, ओके, विक्ट्री बी योर्स। तो ये उस टाइम पे लोगों में इतना सेंस ऑफ ड्यूटी हुआ करता था कि अगर आपके पास ये ड्यूटी है तो आप वो फुलफिल करिए। आज ये एक बहुत रेयर क्वालिटी है, बहुत कम देखने को मिलती है, पर, अ, उस टाइम पे ड्यूटी इंपॉर्टेंट थी। Okay, then always be high on motivation. Ramchandra ji के पास कोई बहुत बड़े रिसोर्सेज नहीं थे, कोई बहुत बड़े हथियार नहीं थे, उनके पास वानर सेना थी, पर सब हाईली मोटिवेटेड थे। तो अगर आपके पास एक ऐसी टीम है जो हाईली मोटिवेटेड है, आप कोई भी काम अचीव कर सकते हो। अगर आपके पास एक ऐसा एनवायरनमेंट है तो आप ऑफिस में कभी भी अब जब ज्वाइन करेंगे तो आपको एक हाईली मोटिवेटेड एनवायरनमेंट या तो मिल सकता है या आपको बनाना पड़ेगा। इसलिए आपको एथिक्स पढ़ाया जाता है ताकि आप ये हाईली मोटिवेटेड एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकें, ताकि बड़ी से बड़ी मुश्किल कम से कम रिसोर्सेज में हम क्रिएट कर सकें। जैसे इस वक्त हम कोविड की जो लड़ाई लड़ रहे हैं, हम हाईली मोटिवेटेड हैं, हम, अ, रेगुलरली अपने जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनको बोल रहे हैं कि हम मोटिवेटेड हैं, हम आपके साथ खड़े हैं, तो प्लीज़ आप लड़िए। तो ये जो एक एनवायरनमेंट रहता है, हाईली मोटिवेटेड एनवायरनमेंट, ये बड़ी से बड़ी मुश्किलों को सॉल्व करने के लिए काफ़ी ताकत देता है। Okay, leaving the comfort zones. जैसे रामचंद्र जी ने कंफर्ट जोन छोड़ी अपनी, अ, वो राजा थे, चाहते तो राजा बने रहते, पर वो चौदह साल वनवास गए, अपना कंफर्ट जोन छोड़ा। इसलिए आप भी अगर तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा कंफर्ट जोन से बाहर आइए, थोड़ा मुश्किल को सही है, थोड़े पेन को सही है, पढ़ाई करिए, मेहनत करिए। ये ग्रिलिंग टास्क होता है, ग्रूसम टास्क होता है, आपको अच्छा फील नहीं होता है, आप पढ़ते पढ़ते थक जाते हैं, पर तब भी हाईली मोटिवेटेड रहिए, कोशिश करिए और कोशिश करिए, हो जाएगा। Okay, then concern for condition of ocean, ये थोड़ा एक एनवायरनमेंट को लेके पॉइंट है कि जब रामचंद्र जी, अ, समुद्र के तट पे खड़े थे तो उन्हें पार करना था, उस तरफ जाना था, तो तीन, तीन दिन उन्होंने तपस्या करी पर कुछ हुआ नहीं, तो उन्होंने अल्टीमेटली अपना बो एंड एरो उठा लिया और सारे जितने भी स्पीसीज थे ओशन के अंदर उसको किल करने के लिए, अ, उन्हें बो उठाया। पर सडनली वो ओशन के जो किंग होते हैं, जो भी वो होते हैं, वो बाहर आते हैं and he says that I can't do it because इतनी सारी स्पीसीज़ हैं, अगर मैं ओशन को खाली कर दूंगा तो ये क्या होगा इसका। तो अल्टीमेटली रास्ता ये निकलता है कि एक बीच में रास्ता निकल जाता है और उसके बाद फिर वो, अ, रामचंद्र जी वहाँ से जाते हैं अंदर से। ओके, तो concern for, uh, condition of ocean, environment का इकोसिस्टम का एक पॉइंट आता है। Okay, Then one can find administrative qualities like planning, organising, leading, controlling and coordinating. तो ये सारी क्वालिटीज़ हमें देखने को मिलती है रामायण के एपिसोड से, रामचरितमानस के एपिसोड से, कि रामचंद्र ने हर चीज़ की प्लानिंग की, ऑर्गेनाइज किया, पूरी एक वानर सेना को लीड किया आपके लक्ष्मण ने, कंट्रोल किया सुग्रीव ने और उसके काफ़ी लोगों ने, एंड कोऑर्डिनेट किया आपस में एक दूसरे एक अल्टीमेट एम की तरफ। तो ये सारी क्वालिटीज़ आपकी planning, organising, leading, controlling and coordinating की भी हमें देखने को मिलती है। असर्टेनिंग द डेस्टिनेशन और ऑक्यूपेशन टू बी डन। तो फाइनली उन्होंने ये देखा कि उनका अल्टीमेट एम क्या है कि सीता जी को वापस लेकर आना है। तो उन्होंने अपना ऑक्यूपेशन सर्टेन कर लिया और उसके हिसाब से वर्क करने लगे। एक अच्छा एग्जाम्पल इसका ये भी है कि मान लीजिए कल आप एसडीएम बन जाते हैं और दो साल बाद का सिनेरियो ऐसा है कि एक कोरोना वायरस की वैक्सीन आ चुकी है इंडिया में और बहुत ही अच्छे फॉर्म में आई है। अब आपको इस चीज़ का प्लानिंग करना है कि वैक्सीन को कैसे दिया जाए लोगों को, किस तरह से अप्रोच रहे। तो आप एक प्लानिंग करोगे, आप रोड पे किसी को भी पकड़ के वैक्सीन नहीं खिला दोगे, राइट। आप प्लानिंग करोगे कि पहले किसको देना है, कितने वाइल्स आए हैं आपके पास, कितने लोगों को एडमिनिस्टर करनी है वो वैक्सीन, किस दिन तक करनी है, कितनी वर्क फोर्स है आपके पास, इन सब की प्लानिंग होती है। ओके, नाउ उसके बाद आएगा having a right plan is always necessary to do to do accomplish something. Okay, now you do S W O T analysis, that is strength, weakness, openings and threat. ये सारे एनालिसिस आपने देखा होगा कि रामायण में होते हैं। रामचंद्र जी को पता थी उनकी स्ट्रेंथ क्या है, उनको पता था उनकी वीकनेस क्या है या सामने वाली की वीकनेस क्या है, उनको अपॉर्चुनिटीज़ या ओपनिंग्स के बारे में आइडिया था, एंड देन उनको पता था कि क्या-क्या थ्रेट आ सकती हैं। तो इन सब चीज़ों का एनालिसिस करके उन्होंने प्रॉपर हर चीज़ को फुलफिल किया। तो मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहूँगा कि NIDHISHRI ACADEMY, अ, क्लासरूम प्रोग्राम भी शुरू करने वाला है। जैसे ही ये कोरोना वायरस का स्केयर्स ख़त्म होता है, देन हमारा जो कोर्सेज रहेंगे वो आपका MPPSC 2020 पैटर्न के हिसाब से रहेंगे। प्री मेंस इंटरव्यू हम तीनों का ट्रेनिंग आपको देंगे, गाइडेंस देंगे, मटेरियल परफॉर्म करेंगे देंगे आपको, टेस्ट लेंगे आपके, रेगुलर असेसमेंट होगा और बहुत ही टू द पॉइंट मटेरियल आपको मिलेगा इंग्लिश मीडियम के लिए। हमारी क्लासेस वैसे बाइलिंगुअल होंगी, हिंदी इंग्लिश दोनों के बच्चे अटेंड कर सकते हैं। हमारे पास जो टीम है वो काफ़ी अच्छी टीम है, जिन्होंने ऑलरेडी यूपीएससी मेंस और MPPSC mains, Rajasthan PSC mains, Chhattisgarh PSC mains लिख रखा है। तो काफ़ी एनरिच्ड फैकल्टी है हमारे पास। तो आप अगर लगता है आपको कि आप ये क्लासेस ज्वाइन करना चाहेंगे तो प्लीज़ हमें इन्फॉर्म करिए। नंबर और ईमेल एड्रेस आपको दिया हुआ है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अ, जिन बच्चों को ऐसा लगता है कि ये वो भोपाल या इंदौर जैसी एक्सपेंसिव प्लेसेस अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, चाहे वो ट्यूशन फ़ीस के मामले में हो या आपके रहने और खाने के व्यवस्था के मामले में हो, तो उसके हिसाब से छिंदवाड़ा एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपको मिलता है अगर आपको क्वालिटी टीचिंग यहाँ मिलती है। इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। जो भी ज़रूरतमंद है उन्हें बताइएगा। ओके, तब तक signing off from NIDHISHRI ACADEMY, मैं हूँ Anarghya Jain.